Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज की इस वीडियो में आपको Bharat stage emission Standards, जिसके अंदर में B S one, B S two, B S three, B S four और BS6 आता है, तो इसकी कंप्लीट हिस्ट्री बताऊंगा। कौन सा Bharat stage कब इंप्लीमेंट हुआ, क्यों इंप्लीमेंट हुआ, और जैसे जैसे बी एस जो एमिशन नॉर्म्स है वो चेंज होते जाता है तो उसके नियम में क्या-क्या चेंजेस होते हैं। और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि बी एस फोर जो कि दो हज़ार पंद्रह में आना था तो दो हज़ार सत्रह में क्यों आया, बी एस फोर के बाद डायरेक्ट BS6 क्यों आया, बी एस फाइव क्यों नहीं आया। तो इन सब बातों के ऊपर मैं आज के इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए। चलिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि जो बी एस है, जो Bharat stage है, ये एग्जैक्टली होता क्या है, इसकी अब मैं आपको एक ओवरव्यू दे देता हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए, कोई भी ऑटोमोबाइल व्हीकल हो, चाहे टू व्हीलर हो, थ्री व्हीलर हो, फोर व्हीलर हो, ट्रक हो, हर एक गाड़ी के एग्जॉस्ट सिस्टम से होते हुए साइलेंसर से कुछ एग्जॉस्ट गैसेस, या हम लोग बोल सकते हैं जो धुआं है वो निकलता है। अब फ्रेंड्स, कुछ गाड़ियों से ये जो एग्जॉस्ट गैसेस है वो ज़्यादा निकलती है, कुछ से कम निकलती है, लेकिन निकलती सबसे है। और ये जो एग्जॉस्ट गैसेस है वो जब आपकी गाड़ी के इंजन के सिलेंडर के अंदर में, चाहे पेट्रोल हो चाहे डीजल हो, जब वो जलता है जिससे कि इंजन पावर प्रोड्यूस करता है, तो उस टाइम पे ही ये एग्जॉस्ट गैसेस प्रोड्यूस होती है और एग्जॉस्ट जो स्ट्रोक होता है उस टाइम पे ये निकलती है। अब होता क्या है कि ये जो एग्जॉस्ट गैसेस है इनमें बहुत सारे हार्मफुल गैसेस होते हैं, जैसे जिसमें होता है hydrocarbon, carbon monoxide, nitrogen oxide, particulate matter. और ये सारे जो हार्मफुल गैसेस है, जब ये एग्जॉस्ट गैसेस साइलेंसर से होकर बाहर निकलती है तो ये इन्वायरमेंट को तो पॉल्यूट, मतलब कि एनवायरनमेंट को तो हार्म करती ही है, उसे प्रदूषित तो करती ही है, उसके साथ ही जो हम ह्यूमंस होते हैं हमारे हेल्थ को भी ये बहुत ज़्यादा इफेक्ट करते हैं और इनके वजह से बहुत सारी बीमारी होती है। वैसे उसके ऊपर डिटेल वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड किया हुआ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, India में जो ministry of environment, forest and climate change है, इनके अंडर में सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड आता है। और ये जो सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है वही इन जो Bharat stage है, जो बी एस थ्री फोर सिक्स है, इन्हें रेगुलेट करता है, इन्हें इम्प्लीमेंट करता है और डिसाइड करता है कि कौन सा Bharat stage कब India में इम्प्लीमेंट होगा और उसमें क्या-क्या चेंजेस आएंगी। और इसके बारे में हम वीडियो में अभी आगे बात करने वाले हैं फ्रेंड्स। लेकिन मैं आपको बता दूं कि जो Bharat stage स्टार्ट हुआ था India में, उससे पहले India में मास एमिशन नॉर्म्स जो कि उन्नीस सौ इक्यानवे में इम्प्लीमेंट हुआ था और ये पेट्रोल गाड़ियों के लिए इम्प्लीमेंट हुआ था। उसके बाद उन्नीस सौ बानवे में यही मास एमिशन जो नॉर्म्स है वो डीजल की गाड़ियों के लिए भी इम्प्लीमेंट किया गया। और उसके बाद उन्नीस सौ में क्या किया गया कि जितनी भी पेट्रोल की गाड़ियाँ थी वहाँ पे खास करके चार सिटी में ऐसा किया गया था, जो कि था दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और चेन्नई। तो यहाँ पे जितनी भी पेट्रोल की गाड़ियाँ थी वहाँ पे जो कैटालिटिक कन्वर्टर होता है उसको लगाना मैंडेटरी कर दिया गया था। और जो कैटालिटिक कन्वर्टर होता है, अगर आप ये जानना चाहते हो कि वो क्या होता है और कैसे काम करता है, तो इसके ऊपर में भी डिटेल वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वैसे आसान लफ्जों में कहें तो जितनी भी एग्जॉस्ट गैसेस निकल रही है, हाइड्रोकार्बन, कार्बन मोनोऑक्साइड वगैरह, तो कैटालिटिक कन्वर्टर उनको क्या करता है, उनको क्लीन कर देता है, उनको लेस हार्मफुल बना देता है। जैसे कि कार्बन मोनोऑक्साइड को बना देता है कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोकार्बन को बना देता है वाटर वेपर यानी कि एच टू ओ। लेकिन ये तो हो गया हिस्ट्री। अब हम लोग सीधा आते हैं भारत स्टेज में। तो फ्रेंड्स, India में भारत स्टेज एमिशन स्टैंडर्ड्स की शुरुआत सन 2000 में हुई और इसका आइडिया कहाँ से आया मैं आपको ये भी बता देता हूँ। फ्रेंड्स, बेसिकली यूरोप में एक व्हीकल एमिशन स्टैंडर्ड नॉर्म्स है जिसे यूरो नॉर्म्स कहते हैं और इसी यूरो नॉर्म्स को India में अडॉप्ट किया गया, इसके टेक्निक को इम्प्लीमेंट किया गया। बेसिकली जैसे India में B S one, B S two, B S three होता है, वैसे ही यूरोप में यूरो वन, यूरो टू, यूरो थ्री होता है। तो सबसे पहले सन 2000 में फोर व्हीलर गाड़ियों के लिए एक India 2000 के नाम से एक स्टैंडर्ड नॉर्म्स जारी किया गया, जिसका रेफरेंस था यूरो वन और इसे पूरे देश में लागू किया गया, लेकिन ये सिर्फ जो फोर व्हीलर गाड़ियां थी उनके लिए लागू किया गया। अब जैसे हम लोग कहते हैं कि बी एस वन एग्जैक्टली सही मायने में बी एस वन कभी कुछ था ही नहीं। सबसे पहले था India 2000 के नाम से व्हीकल एमिशन नॉर्म्स, इसके बाद आया भारत स्टेज नॉर्म्स और सबसे पहले आया बी एस टू। ठीक है, तो बी एस टू से शुरुआत हुआ था। तो देखिए, सबसे पहले जो बी एस टू था वो उसका रेफरेंस था यूरो टू, और जो बी एस टू था वो सबसे पहले India में फोर व्हीलर गाड़ियों के लिए 2001 में एन सी आर, जो दिल्ली एन सी आर है, मुंबई है, कोलकाता और चेन्नई है, यहाँ पे ये लागू किया गया। आगे टू व्हीलर और थ्री व्हीलर के लिए भी आया, लेकिन सबसे पहले 2001 में इन चार जगहों में फोर व्हीलर के लिए लागू किया गया। इसके बाद 2003 में ही भारत स्टेज टू को बाकी के सिटीज़ में भी इम्प्लीमेंट किया गया। मुंबई, कोलकाता, चेन्नई में तो पहले ही से था। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, बेंगलुरु, हैदराबाद, अहमदाबाद, पुणे, सूरत, कानपुर, लखनऊ, सोलापुर, जमशेदपुर और आगरा, इन सिटीज़ में भी भारत स्टेज टू को फोर व्हीलर के लिए इम्प्लीमेंट किया गया। उसके बाद अप्रैल 2005 में two wheeler, three wheeler, four wheeler trucks, इन सब के लिए भारत स्टेज टू यानी कि बी एस टू को नेशन वाइड देश भर में लागू किया गया। और इसके बाद फिर आया बी एस थ्री। फ्रेंड्स, वैसे बी एस टू से बी एस थ्री जब हम लोग गए तो बहुत सारे चेंजेस हुआ नियमों में, उसकी बात हम आगे करेंगे। पहले हम इम्प्लीमेंटेशन की डेट की बात कर लेते हैं। तो फिर आया बी एस थ्री। तो देखिए, अप्रैल 2005 में ही एन सी आर और बाकी के जो तेरह सिटीज़ का मैंने नाम बताया था वहाँ पे फोर व्हीलर के लिए बी एस थ्री।
उसी वक्त लागू हो गया था। उसके बाद ये अप्रैल 2010 में two wheeler, three wheeler, four wheeler और बाकी ट्रक्स वगैरह के लिए नेशन वाइड देश भर में बी एस थ्री को लागू किया गया। अब उसके बाद आया बी एस फोर। तो मैं आपको बता दूं कि एन सी आर और बाकी की तेरह सिटीज़ में अप्रैल 2010 में ही बी एस फोर को इम्प्लीमेंट कर दिया गया था, क्योंकि पॉल्यूशन का मात्रा बहुत ही ज़्यादा बढ़ रहा था। और जैसे जैसे हम लोग बी एस का नॉर्म्स चेंज करते जा रहे थे तो क्या हो रहा था कि जो गाड़ी के एग्जॉस्ट से जो धुआं निकल रहा था उसका मात्रा को कम कर दिया जा रहा था, वो स्टैंडर्ड को कम कर दिया जा रहा था। ठीक है, तो बी एस फोर आ गया, लेकिन जो B S four nation wide देश भर में सभी गाड़ियों के लिए लागू होना था वो होना था अप्रैल 2015 में। लेकिन मैं आपको बता दूं कि जैसे जैसे हम लोग बी एस के नॉर्म्स को चेंज करते जाते हैं तो जो फ्यूल हम लोग गाड़ियों में डालते हैं, चूंकि इंजन के जो टेक्नोलॉजी है वहाँ पे चेंजेस आता है तो फ्यूल में भी चेंज करना पड़ता है। लेकिन जितने भी हमारी ऑयल मार्केटिंग कंपनीज थी, इंडियन ऑयल, एच पी सी एल या फिर भारत पेट्रोलियम हो गया, इन सबको टाइम चाहिए था, क्योंकि देश भर में जो 50 पीपीएम सल्फर का फ्यूल को सारे देश भर में रिफाइन करके पहुंचाने में टाइम लग रहा था। तो इसलिए क्या किया गया कि इस डेट को आगे पुश किया गया, बहुत सारे चेंजेस किए गए, लेकिन लास्ट में फाइनल किया गया कि अप्रैल 2017 में जो बी एस फोर है वो देश भर में लागू होगा और लागू हुआ भी। लेकिन फिर 2017 के बाद आना था, जो प्रपोज किया गया था उसके हिसाब से आना था 2020 या 2021 में आना था बी एस फाइव को, लेकिन बी एस फाइव आया नहीं, डायरेक्ट बी एस सिक्स आया। वो क्यों आया मैं आपको ये भी समझा देता हूँ कि देखिए, सबसे पहला पॉइंट तो कि 2017 के आसपास क्या हो गया था कि 2015, 16, 17 के आसपास पूरे देश भर में, खास करके दिल्ली में आपको पता था कि पॉल्यूशन कितना ज़्यादा बढ़ गया था और इस पॉल्यूशन का बहुत हद तक रीज़न था गाड़ियों की संख्या का बढ़ना और गाड़ियों से जो पॉल्यूशन बढ़ रहा था वो बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहा था। दूसरी बात, हम लोग यूरो को फॉलो करते हैं, जो इंडियन बी एस है वो यूरो को फॉलो करता है, यूरो टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स जो भी है। तो जो यूरो सिक्स था वो यूरोप में सितंबर 2014 को अप्रूव हो चुका था और सितंबर 2015 को इम्प्लीमेंट हो चुका था। तो यूरो सिक्स पहले ही अब इम्प्लीमेंट हो चुका था और हम इतने पीछे थे, तो एक वो भी वजह था कि हम लोगों को उसको भी देख के चलना था कि हम लोग जो जितना ज़्यादा पॉल्यूशन है वो गाड़ियों से कम निकले, स्टैंडर्ड सेट करे। तो इन सब रीज़न की वजह से क्या हुआ कि गवर्नमेंट ने क्या किया कि जो बी एस फाइव है उसे स्किप कर दिया, उसे छोड़ दिया और डायरेक्ट कंपनीज को कहा कि आपको बी एस सिक्स को इम्प्लीमेंट करना है एक अप्रैल दो हज़ार बीस से। ये डेट फाइनल था और इस डेट से इंप्लीमेंट भी हो गया। हालांकि कोविड नाइन्टीन की वजह से बी एस फोर जो गाड़ियां था उनका जो रजिस्ट्रेशन वगैरह था उनका डेट तो बढ़ गया, लेकिन ये इंप्लीमेंट हो चुका था एक अप्रैल दो हज़ार से India में BS6। तो ये तो हो गया बी एस का हिस्ट्री। लेकिन मैं आपको बता दूं कि जैसे जैसे ये Bharat stage चेंज होता गया, 2 3 4 6 आ गया, तो वैसे ही वैसे क्या किया गया, उन्नीस सौ इक्यानवे से आप ले लो तो जैसे जैसे वो जो कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया या हाइड्रोकार्बन हो गया या बाकी जो पार्टिकुलेट मैटर वगैरह थी उनका जो रेशियो था उसे कम करते गया। मैं आपको कुछ दो तीन चार्ट्स दिखाता हूँ। सबसे पहले आप ये डेटा देखो तो यहाँ पे आपको डेटा दिखाई दे रहा है कार्स लाइट ड्यूटी डीजल के लिए, कार्स जो पेट्रोल होता है गैसोलीन होता है उसके लिए, और कमर्शियल व्हीकल के लिए आपको डेटा दिखाई दे रहा होगा। नीचे में आप देख सकते हो उन्नीस सौ इक्यानवे से स्टार्ट हुआ है और BS6 तक ये डेटा गया है। और बाकी आप लेफ्ट साइड में देख रहे हो कि जो रेगुलेटेड पॉल्यूटेंट्स है ग्राम पर किलोमीटर में है वो कार्स के लिए, और ग्राम पर किलोवाट आवर में है वो कमर्शियल व्हीकल के लिए यहाँ पे दिया हुआ है। तो मैं आपको बता दूं कि हालांकि कार्बन मोनोऑक्साइड, हाइड्रोकार्बन और बाकी के हार्मफुल गैसेस का जो रेशियो होता है वो अलग-अलग होता है, लेकिन मैं आपको एग्रीगेट बताता हूं ताकि आपको ज़्यादा अच्छी तरह से समझ में आ सके। तो सबसे पहले आप कार्स लाइट ड्यूटी डीजल का ही देख लो आप। तो उन्नीस सौ इक्यानवे में आप देख सकते हो कि अलाउ था कि कार्स और लाइट ड्यूटी डीजल के लिए 21.6 ग्राम पर किलोमीटर ये अलाउ था कि उतना निकल सकता है, धुआं से इतना पॉल्यूटेंट गैसेस निकल सकता है। लेकिन जैसे जैसे उन्नीस सौ छियानवे, फिर बी एस वन, फिर B S two, B S three, B S four जो भी आते गया, तो आप देख सकते हो कि जो ग्राम पर निकल रहा था किलोमीटर वो कैसे कम होते गया। 21.6 से 7.9, फिर 3.83, फिर 1.78, फिर 1.25, फिर 0.83, फिर 0.73 और उसे घटा के 0.67 कर दिया गया BS6 में। यानी कि इतना कम निकलना चाहिए तभी उन गाड़ियों का रजिस्ट्रेशन हो पाएगा। ये नॉर्म्स चेंज होते गया। उसके जस्ट नीचे आप देख सकते हो पेट्रोल की गाड़ियों के लिए उन्नीस सौ इक्यानवे जो जो था 16.3 था और वो कम होके BS6 में आ गया 1.6। ये सारा फोर व्हीलर का यहाँ पे बात हो रहा है, टू व्हीलर और थ्री व्हीलर की बात अभी हम आगे करेंगे। उसके बाद आप नीचे देख लीजिए कमर्शियल व्हीकल के लिए जिसे ग्राम पर किलोवाट आवर में रजिस्टर किया गया है, तो आप देख सकते हो कि उन्नीस सौ इक्यानवे में अलाउ था thirty four, thirty five point five gram पर किलोवाट आवर। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डेटा है। और ये देखिए घट के BS6 में आ गया 2.07। तो जैसे जैसे ये घटते जाता है यानी कि कम पॉल्यूटेंट गैसेस निकलेंगे, एग्जॉस्ट गैसेस, और उतना ही कम इन्वायरमेंट में हार्म होगा। तो ये तो बात हो गया फोर व्हीलर का। फ्रेंड्स, इसके बाद अगर हम लोग टू व्हीलर और थ्री व्हीलर की बात करें तो मैं आपको एक डेटा दिखाता हूं जो कि आप स्क्रीन पे देख रहे हो। तो यहाँ पे सबसे पहले अगर हम लोग टू व्हीलर की बात करें तो आप देख सकते हो कि उन्नीस सौ इक्यानवे से दो हज़ार दस का मैंने दिखा रखा है। तो ब्लैक कलर से आपको कार्बन मोनोऑक्साइड दिखाई दे रहा है, कितना अलाउ था, और आपको ब्लू कलर से दिखाई दे रहा है हाइड्रोकार्बन और नाइट्रोजन ऑक्साइड। तो टू व्हीलर में जहां उन्नीस सौ इक्यानवे में 14.25 ग्राम पर किलोमीटर कार्बन मोनोऑक्साइड अलाउ था और four point eight point five gram पर किलोमीटर हाइड्रोकार्बन और नाइट्रोजन ऑक्साइड अलाउ था, तो वो 2010 में आके बी एस थ्री तक आते आते देख सकते हो आप एक और एक ग्राम पर किलोमीटर हो गया। ये कितना ज़्यादा चेंजेस हो गया और फर्दर फिर ये बी एस फोर और बी एस सिक्स में ये और ज़्यादा चेंज हो गया। सेम आप थ्री व्हीलर का भी डेटा देखो तो आप देख सकते हो कि 30 ग्राम पर किलोमीटर कार्बन मोनोऑक्साइड और 12, हालांकि दो हज़ार इक्यानवे में सिर्फ हाइड्रोकार्बन को कंट्रोल करने के लिए कहा गया था तो वो था 12 ग्राम पर किलोमीटर, लेकिन आप देख सकते हो कि वो घट के 1.25 में आ गया बी एस थ्री में दो हज़ार दस में। तो यही चेंजेस टाइम टाइम से किया जाता है जब B S three, B S four और बी एस सिक्स अब आ गया है, और इसके बाद भी अगर B S seven, B S जो भी आएगा उसमें यही चेंज किया जाता है कि कंपनी को कहा जाता है कि आप टेक्नोलॉजीज़ में चेंजेस करें, इंजन की जो बना रहे हैं आप उसमें इंप्रूवमेंट करें, और जो फ्यूल है उन्हें भी कहा जाता है कि फ्यूल कंपनीज को आप उसे ज़्यादा रिफाइन करें ताकि कम एग्जॉस्ट गैसेस निकले। तो फ्रेंड्स वीडियो जरूर थोड़ा बड़ा था, लेकिन चूंकि ये टॉपिक इतना ही इंपॉर्टेंट था और इतना कुछ इसमें बताने के लिए था, तो I am sure आज की इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इस टॉपिक के बारे में अच्छी तरह से बहुत कुछ सीख गए होंगे। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.